किसान आंदोलन के चलते आज शुक्रवार को भी करनाल के ओईसिस टोरिस्ट कॉम्पलेक्स के समीब जिला पुलिस की ओर से बड़े बड़े बेरिकेट्स लगाए गए है जिसके चलते नेशनल हाईवे पर बड़े डंपर काफी मात्रा में खड़े किये गए हैं ताकि पंजा पॉर्डर से आने वाले किसानों को दिल्ली की तरफ कूच करने से रोका जा सके जिला पुलिस प्रसाशन द्वारा रात से भारी पुलिस बल हाईवे पर खड़ा कर दिया गया है वाटर कैनन की गाडिया एवम अन्य सुरक्षा के साजो समान के साथ पुलिस बल हाईवे पर ही तेनात है इस मौके पर पुलिस अधिक्षक गंगाराम पुनिया ने सभी पुलिस अधिकारियों को दिशा निर्देश देते हुए कहा कि कानून विवस्था को बनाए रखना है एवं किसानों को आगे जाने से रोकना है मौके पर बड़े बड़े पत्थर लगा कर बेरिके सोड़ते हुए दिल्ली की तरफ निकल चुके हैं परंतु आज भी कुछ और किसान जो अंबाला में अचके हुए हैं एवं पंजाब बॉडर से दिल्ली जाने के लिए करनाल के रास्ते आएंगे उनको रोकने के लिए व्यापक प्रबंध किये गए हैं मौके पर करनाल के जिला उपायुकत एवं जिला मेजिस्ट्रेट निशान्त कुमार यादव स्वेम कमान संभाले हुए हैं एवं पूरे जीटी रोड पर सुरक्षा बलो के साथ स्थिती पर अपनी कड़ी नजर जमाए हुए हैं समाचार एक्स्प्रेस से बाचीत करते वे जिला उपायुकत जिला प्रशासन करनाल द्वारा व्यापक प्रबंद किये गए। पूरा जीटी रोड चावनी में तबदील हो चुका है। यहां से भी अब कुछ किसान जो अबाला पंजाब ओडर पे अठके में हैं वो अगर यहां से आते हैं इदर आते हैं तो हम उनको यहीं पर ऑंगे इसी भी कीमत पर आगे नहीं निकल नहीं ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें थान्य वाल 3D Banquets Enterprise